हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। आज का पेडागोजी क्लास के अंदर हम लोग पर्सनैलिटी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये क्लास नंबर 38 है। इससे पहले का जितना भी क्लास है उसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है, मीनिंग क्या होता है, वो आइए जानते हैं। Personality means the totality of one's behaviour inner as well as outer. Personality मतलब टोटल बिहेवियर जो इंडिविजुअल का होता है, इनर और आउटर दोनों को मिला के उसको कहा जाता है personality. The word personality has been derive from the Latin word. Personality word जो है लैटिन वर्ड पर्सना से आया है, which denote the mask worn by actors while playing their role in drama. पहले का समय पे जो एक्टर लोग होते थे ड्रामा करते समय जो मास्क ओन करते थे उसको कहा जाता है persona. Personality is all that a person is. Personality मतलब जो पर्सन है उसको कहा जाएगा पर्सनैलिटी उसका। It is the totality of one's behaviour towards one self as well as other. इसका मतलब जो टोटलिटी बिहेवियर होता है वन सेल्फ और अदर दोनों के लिए उसको कहा जाता है personality. It include everything about the person. इसके अंदर पर्सन का जो कुछ भी है वो सब आ जाता है, जैसे कि physical, emotional, social, mental, spiritual, सब कुछ इसके अंदर आ जाता है। It is the it is all that a person has about him. इसके अंदर जो कुछ भी पर्सन के अंदर होता है वो सब कुछ पर्सनैलिटी के अंदर आ जाता है। पर्सनैलिटी का अलग अलग लेटर का अलग अलग मीनिंग है, जैसे कि पी का मतलब होता है perception capacity, E word denote करता है emotional maturity, R word denote करता है responsiveness to the situation, S word denote करता है सोशिबिलिटी, ओ वर्ड डिनोट करता है ओरिजिनलिटी, एन वर्ड डिनोट करता है न्यूट्रलिटी, ए वर्ड डिनोट करता है appearance external, L word denote करता है leadership feeling, I word denote करता है इंटीग्रेटेड, टी वर्ड डिनोट करता है टेंडेंसी और वाई वर्ड डिनोट करता है यंग यानी थिंकिंग। ठीक है, तो ये जो है पर्सनैलिटी पूरा वर्ड का मतलब होता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हम लोग अलग अलग साइकोलॉजिस्ट का डिफिनेशन डिस्कस करेंगे। जे बी वाटसन के हिसाब से पर्सनैलिटी क्या है? Personality is the sum of activities that can be discovered by actual observation over a long enough period of time to give reliable information. G W Allport 49 number का जो पर्सनैलिटी का डिफिनेशन दिए थे उनके हिसाब से पर्सनैलिटी क्या है? Personality is a dynamic organisation within the individual of those psychophysical systems that determine his unique adjustment to his environment. Woodworth के हिसाब से पर्सनैलिटी क्या है? Personality the total quality of an individual's behaviour as it revealed in his characteristics, habit of thought and expression, his attitude, interest, his manner of acting and his own philosophy of life. R B Cattell के हिसाब से पर्सनैलिटी क्या है? Personality is that which permit a prediction of what a person will do in a given situation. तो ये डिफिनेशन है अलग अलग साइकोलॉजिस्ट के हिसाब से, बस आप सभी को डिफिनेशन याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो पर्सनैलिटी को प्रभावित करता है। चार इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है पर्सनैलिटी को प्रभावित करता है: physiological and physical factor, environmental and social factor, psychological and mental factor और लास्ट है cultural factor. Physiological and physical factor के अंदर जो है फिजिक्स, केमिक्स और नर्वस सिस्टम आ जाता है। फिजिक के अंदर क्या क्या आता है? फिजिक के अंदर जो है height, weight, body build, colour, appearance and proportion, ये सब जो है फिजिक्स के अंदर आएगा। केमिक के अंदर क्या क्या आएगा? हार्मोन्स या फिर जो अलग अलग ग्लैंड है वो सब केमिक के अंदर आएगा। नर्वस सिस्टम के अंदर ब्रेन वगैरह, ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम, ये सब आएगा।